दूसरा जो उल्लास है काव्य प्रकाश का, प्रथम उल्लास को हम अच्छी तरह से पिछले वीडियो में समझ चुके थे। दूसरे उल्लास का नाम है शब्दार्थ स्वरूप निर्णयात्मक। ठीक है, शब्द और अर्थ के स्वरूप का निर्णय के बारे में जहाँ पर बताया जाए उसका जो वर्णन जो है इसमें द्वितीय उल्लास में किया गया है। और ये हम पहले साहित्य दर्पण में भी जान चुके हैं, वहाँ पर भी जो द्वितीय परिच्छेद था उसमें हमने शब्दार्थ स्वरूप के बारे में जाना था। उसी प्रकार काव्य का जो काव्य प्रकाश है मम्मट, आचार्य मम्मट का, तो इसमें भी द्वितीय उल्लास में शब्दार्थ स्वरूप के बारे में बता रखा है। अभी उसी प्रकार है जैसे प्रथम उल्लास में इन्होंने बताया था कि तद दोषो शब्दार्थ सगुणा वर्णलंकृति पुनः क्वापी, तो उसमें अदोषो दोष क्या है, गुण क्या है, उनके बारे में तो आगे बताया जाएगा आगे आने वाले उल्लासों में। शब्दार्थ शब्द जो इसमें आया था लक्षण में, उस शब्द और अर्थ का क्या स्वरूप है उसी के बारे में चर्चा इसमें की गई है, क्योंकि काव्य के लक्षण में ये पद आया हुआ था। अब यही शब्द जो है काव्य में इसको शब्द नहीं कहते। हर एक शास्त्र की हर एक जो विषय है उसकी अपनी एक शब्दावली होती है, अपनी एक अपनी डिक्शनरी होती है। तो काव्य में शब्द को शब्द नहीं कहते, यहाँ पर इसको तीन नामों से जाना जाता है, वाचक, लक्षक और व्यंजक। ठीक है, और अर्थ को भी अर्थ नहीं कहते। वाचक शब्द का जो अर्थ होगा उसे वाच्यार्थ कहेंगे, लक्षक शब्द का जो अर्थ होगा उसे लक्ष्यार्थ कहेंगे, और व्यंजक शब्द का जो अर्थ होगा उसे व्यंग्यार्थ कहेंगे। ये सामान्य बात है, सब लगभग सभी ने इसको स्वीकार किया है। लेकिन कुछ और भी हैं, कुछ एक मत और भी है, उसे अभिहितान्वयवाद कहते हैं। कुमारिल भट्ट इसको, इसके अनुयायी हैं। कुमारिल भट्ट और इसके अनुयायी जो हैं इसके समर्थक हैं। वो कहते हैं कि इसके अलावा एक और वृत्ति होती है, ठीक है, वाचक, लक्षक, व्यंजक, वाच्य, लक्ष्य और व्यंग्य, इनके अलावा एक और शक्ति होती है, एक और वृत्ति होती है जिसको तात्पर्यार्थ कहते हैं। ये तात्पर्यार्थ क्या है ये भी यहाँ पर बताया गया है, क्योंकि मम्मट स्वयं जो है वो इस तात्पर्यार्थ वृत्ति को स्वीकारते हैं। क्या है ये सारा प्रोसेस, इसके बारे में आप जानते हैं। चलिए, अब प्रश्न ये है कि हमें वाक्य के अर्थ की प्रतीति, वाक्य के अर्थ का ज्ञान कैसे होता है, यही प्रश्न है। और इसके विषय में दो वाद हैं। एक वाद है अभिहितान्वयवाद, एक वाद है अन्विताभिधानवाद। अभिहितान्वयवाद जो है वो कुमारिल भट्ट का है, ठीक है, और कुमारिल भट्ट के अनुयायी इसको मानते हैं। और अन्विताभिधानवाद जो है वह प्रभाकर का है। प्रभाकर असल में कुमारिल के गुरु थे, तो ये गुरु परंपरा मानते हैं और इसको शिष्य परंपरा मानते हैं। कुमारिल भट्ट के अनुयायी से जो अभिहितान्वयवाद चला वो शिष्य परंपरा वाला है, और ये अन्विताभिधानवाद जो है वो गुरु परंपरा का है। ठीक है, प्रश्न क्या है? प्रश्न ये है कि एक वाक्य में अनेक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, हर शब्द का अपना एक अर्थ है, अपना एक स्वतंत्र अर्थ है।
तो जब हमें वाक्य के अर्थ का ज्ञान होता है, वाक्यार्थ ज्ञान जब हमें होता है, तो क्या वाक्यार्थ ज्ञान एक अलग इकाई है? शब्दों के समूह से मिलकर जो वाक्य बना और एक साथ उच्चारित हुआ वह, और उससे क्या हमें एक जो अर्थ, जिस अर्थ की प्रतीति हुई, क्या वह अलग चीज़ है? वाक्यार्थ अपने आप में, वाक्य से अपने आप में एक नए अर्थ की प्रतीति होती है, या मतलब वाक्य का जो अर्थ है वही असल में वाच्यार्थ है, या फिर वाक्य में जिन शब्दों का प्रयोग किया गया है वो सभी शब्द अपने अपने अर्थ को पहले बताते हैं, फिर उन सभी अर्थों का आपस में अन्वय होता है और फिर जाके हमें वाक्य के अर्थ की प्रतीति होती है। क्या ऐसा प्रोसेस है? ये दो बात चलते हैं, ठीक है। तो अभिहितान्वयवाद मानता है कि वाक्य में जितने भी शब्द हैं वो अपने अपने अर्थ को पहले बताते हैं, प्रत्येक शब्द अपने अपने अर्थ को बताता है, ठीक है, और उसके बाद वो सभी अर्थों का आपस में अन्वय होता है, क्रम से लगते हैं और फिर जाके वो एक अर्थ की प्रतीति कराते हैं, एक नए अर्थ की प्रतीति कराते हैं, वही वाक्यार्थ है। ये है अभिहितान्वयवादियों का मत। और अन्विताभिधानवाद वाले मानते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वाक्य का अपना जो अर्थ है, शब्दों को हमने एक साथ बोला, वो एक वाक्य की इकाई पर वो खरे उतरता था वो शब्दों का समूह, ठीक है, आकांक्षा योग्यता सन्निधि से उन शब्दों को से युक्त उन शब्दों के समूह का हमने उच्चारण किया और उससे जो भी हमें जिस अर्थ की प्रतीति हुई, जिस अर्थ का ज्ञान हमें हुआ, वही वाच्यार्थ है। हमें अलग से इन शब्दों के प्रत्येक शब्द के अर्थों का अन्वय करके फिर एक नए अर्थ को समझने की आवश्यकता नहीं है। ये इनका अन्विता विधानवादियों का मत है, ठीक है। और अच्छी तरह से समझते हैं। अभिहितान्वयवादी कहते हैं कि हमने वाक्य में जिन शब्दों का प्रयोग किया, प्रत्येक शब्द अपने अपने अर्थ को पहले बताएगा, फिर वे सभी शब्द आपस में अन्वित होंगे, ठीक है, और फिर जाके नए अर्थ की प्रतीति हमें होगी, नए अर्थ का ज्ञान जो हमें होगा, एक एक अर्थ का, एक वाक्य के अर्थ का ज्ञान जो हमें होगा, वही वाच्यार्थ है। अब यहाँ पर वो इसके लिए एक नई शक्ति मानते हैं, वो बोलते हैं कि शब्दों के अपनी अर्थ तो हैं ही, ठीक है, अभिधा लक्षणा व्यंजना जो अर्थ हैं, जो शक्तियाँ हैं शब्द की, वो उन शक्तियों से अर्थ का ज्ञान तो हमें होता ही है, शब्द के अर्थ का ज्ञान तो हमें होता ही है, लेकिन जब प्रत्येक शब्द अपने अर्थ का बोध करा के हट जाता है तो उन सभी अर्थों को आपस में लाकर उनका अन्वय करने वाली एक नई शक्ति है, और वही शक्ति जो है उसका नाम है तात्पर्यार्थ शक्ति, तात्पर्य वृत्ति, ठीक है, तात्पर्य नाम की एक शक्ति है, और वही शक्ति जो है फिर हमें वाक्यार्थ का बोध कराती है। इसलिए जो है अभिहितान्वयवादी कुमारिल भट्ट के अनुयायी जो हैं, या कुमारिल भट्ट स्वयं, वो जो है वो तात्पर्य वृत्ति को मानते हैं। ये मीमांसक थे, दोनों ही मीमांसक हैं, पूर्व मीमांसा, ठीक है, जैमिनी का। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि प्रत्येक अर्थ, प्रत्येक शब्द जब अपने अर्थ को बता करके जो है हट जाता है वहाँ से, तो उन सभी अर्थों का आपस में अन्वय करने वाली जो शक्ति है और उस अन्वय करके फिर एक नए एक वाक्यार्थ, एक वाच्यार्थ का बोध कराने वाली जो शक्ति है वो तात्पर्य नाम की एक शक्ति है। तात्पर्य का मतलब आप ये समझ लेंगे कि इस शब्द का क्या तात्पर्य है, ठीक है, इस शब्द का इस अर्थ में प्रयोग करके इस वाक्य में जो प्रयोग हमने किया है तो इसका क्या तात्पर्य है। तो ये तात्पर्य उन सभी अर्थों को आपस में लाकर अन्वय करके वाक्यार्थ का बोध कराने वाली शक्ति को उन्होंने तात्पर्य शक्ति माना है, तात्पर्य वृत्ति माना है। और इस तरह से तात्पर्य नाम की एक नई, एक चौथी शक्ति बनती है। अभिधा लक्षण व्यंजना तो है ही तीन शक्तियां शब्द की, तो ये अभिहितान्वयवादियों के मत में तात्पर्य नाम की एक अलग शक्ति भी है। अन्विताभिधानवादी कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, वाक्य का जो अर्थ है वही वाच्यार्थ है, कोई हमें अभिधा के द्वारा ही हमें वाक्य के अर्थ की प्रतीति हो जाती है, हमें जो है अलग से एक तात्पर्य वृत्ति मानने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। इसी बात को यहाँ पर बताया गया है। आकांक्षा योग्यता सन्निधि के कारण उन पदार्थों के अन्वय, पदार्थों का मतलब पद के अर्थों का, शब्द के अर्थों का अन्वय, अन्वय मतलब परस्पर संबंध होने पर उन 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 सभी अर्थों का आपस में संबंध जब दिखेगा, किसके कारण दिखेगा? आकांक्षा योग्यता सन्निधि के कारण, ठीक है। ये आकांक्षा योग्यता सन्निधि क्या है ये हम जान ही चुके हैं कि परस्पर संबंधे बाधा भाव, पदों वाक्य में आए हुए शब्दों का परस्पर संबंध में किसी प्रकार का बाधा ना आना, उनका परस्पर संबंध बन जाना, इसे हम कहते हैं योग्यता। आकांक्षा क्या है? प्रतीति पर्यवसान विरह, जब उन शब्दों का प्रयोग करके हमारी आकांक्षा अगर समाप्त नहीं हो रही है तो उसमें आकांक्षा का विरह है। जैसे मैंने मतलब गौ, अश्व, पुरुष, हस्ती, ठीक है, गाय, हाथी, घोड़ा, बैल, इतना बोल के मैं चुप हो गया तो तुम्हारी आकांक्षा बनी रही कि गाय, हाथी, घोड़ा, बैल क्या, आइए कुछ तो बोलो इसका क्या। तो इसका मतलब ये वाक्य नहीं कहलाया जाएगा। ये शब्दों का समूह तो है, गाय, हाथी, घोड़ा, बैल, शब्दों का समूह तो है, लेकिन वाक्य नहीं बनेगा, कहलाया जाएगा क्योंकि इसमें आकांक्षा नहीं है। और सन्निधि का मतलब, सन्निधि का मतलब अलग अलग समय में उच्चारित किए गए शब्द। जैसे मैंने बोला सुबह बोला पानी और शाम को बोला लाओ, तो क्या अर्थ निकलेगा इसका? सुबह शाम को आप भूल जाओगे कि आपने क्या बोला था, तो एक साथ उच्चारित होना चाहिए, अविलंब अविलंबेन उच्चारण होना चाहिए, अविलंब उच्चारण होना चाहिए। तो इस प्रकार से आकांक्षा योग्यता सन्निधि से युक्त जो पदार्थ होंगे उन उन परस्पर उन अर्थों का परस्पर संबंध होने पर एक तात्पर्य नाम का जो एक नया अर्थ प्रकट होता है, उसी से जो है वाक्यार्थ बोध हमें होता है। और ये जो तात्पर्य नाम का एक नया शक्ति है, नया अर्थ है, ये जो है ये वाच्यार्थ आदि से विलक्षण प्रकार का होता है। वाच्यार्थ का मतलब वाच्यार्थ, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ, इनसे अलग प्रकार का एक अर्थ है जिसको तात्पर्यार्थ कहेंगे। जैसे वाचक से वाच्यार्थ की प्रतीति होती है, लक्षक शब्द से लक्ष्यार्थ की प्रतीति होती है, व्यंजक शब्द से व्यंग्यार्थ की प्रतीति होती है, उसी प्रकार वाक्य का, वाक्य के अर्थ का बोध कराने के लिए तात्पर्य नाम की शक्ति से तात्पर्यार्थ का बोध हमें होता है, तात्पर्यार्थ का ज्ञान हमें होता है, ठीक है। यही है अन्विताभिधानवाद और अभिहितान्वयवाद, यही है। अब व्यंजक जो है असल में ये शब्द का भेद है, ठीक है। शब्द के तीन भेद हैं, वाचक, लक्षक और व्यंजक। व्यंजक जो है वो शब्द का भेद है, लेकिन व्यंजक जो है ये अर्थ में भी अभीष्ट है, अर्थ में भी इसको स्वीकार किया जाता है, अर्थ के भेदों में भी इसको लेकर माना जाता है। तो इस तरह से अर्थ के भी तीन प्रकार बन जाते हैं व्यंजक के, जैसे वाच्यार्थ की व्यंजकता देखी जाती है, लक्ष्यार्थ की व्यंजकता देखी जाती है और व्यंग्यार्थ की भी व्यंजकता देखी जाती है। परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, वैसे ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। परीक्षा की दृष्टि से आप देख सकते हैं पुस्तक में भी, और यहाँ पर भी मैंने उदाहरण बस दिया है, ज़्यादा समझने की इसको आवश्यकता है नहीं। बस इसमें इतना ही है कि वाच्यार्थ की दृष्टि से अगर हम शब्द व्यंजकता देखें तो इसका उदाहरण मातृगृहोपकरण मध्य इस तरह से उदाहरण वहाँ पे दिया गया है। लक्ष्यार्थ, जहाँ पे लक्ष्य लक्षणा प्रधान होगा, अर्थ जो होगा और उसकी व्यंजकता, उसमें जब व्यंग्य हम देखेंगे तो वहाँ पर उसका उदाहरण साधयंती सखी इस तरह से वहाँ पर दिया गया है। और व्यंग्य की दृष्टि से व्यंजकता जब अगर हम देखेंगे, व्यंग्य प्रधान होने के बाद भी उसकी व्यंजकता जब निकल कर आएगी, व्यंजना निकल कर आएगी, तो पश्य निश्चल निस्पंदा ये जो है उसका उदाहरण है, यहाँ पर दिया गया है। उसे हम क्या कहेंगे, व्यंग्यार्थ की व्यंजकता, ठीक है, इस तरह से नामों से इसको जाना जाएगा। तो व्यंजक शब्द जो है वो अर्थों में भी उसका प्रयोग किया जाता है। ये तो था जो अभिहितान्वयवाद और अन्विताभिधानवाद का प्रकरण। अब इसके बाद जो शब्द तीन प्रकार का बताया था, वाचक, लक्षक और व्यंजक, इनके बारे में बताते हैं। वाचक शब्द क्या है, लक्षक शब्द क्या है और व्यंजक शब्द क्या है। तो चलिए अब इसके विषय में जानते हैं। यहाँ पर आप ये मानकर चलिए कि जो तात्पर्यवृत्ति है, मम्मट को स्वीकार है, वो मम्मट तात्पर्यवृत्ति को मानते हैं, ठीक है। चलिए।